हम लोग को तो उम्मीद नहीं थी कि मौका मिलेगा, सब चीज़ सेलेक्टर्स के ऊपर था। इनफैक्ट हमें तो ये भी नहीं मालूम था कि टीम का आज ही सिलेक्शन होना है। बस ये था कि हाँ टीम का सिलेक्शन होना है। हम तो चाहेंगे कि वर्ल्ड कप में भी वैसा ही प्रदर्शन हो और भारत की जीत में पार्टिसिपेट करे किसी भी प्रकार से।
बहुत खुश था, बहुत ही ज़्यादा खुश था, इतना खुश था। बस थोड़ी देर बात हुई हम लोगों में, बस एक दूसरे को हम लोग आंखों ही आंखों में सेलिब्रेट किए। मैं तो यही चाहूँगी कि जहाँ भी उसको जिस चीज़ में मौका मिले, कीपिंग हो, ओपनिंग हो, मिडिल हो, ईशान हमेशा ही अच्छा करके अपनी टीम को जीत दिलाए।
मैं कहीं इसी साल अक्टूबर में होने जा रहे T20 world cup के लिए 15 सदस्यीय भारतीय टीम का ऐलान कर दिया गया है और उसमें बिहार के बेटे Ishan Kishan को भी जगह मिली है। ये इसलिए भी खास हो जाता है क्योंकि Ishan Kishan ने इसी साल भारत के लिए टी ट्वेंटी और ओडीआई में डेब्यू किया था। इस वक्त हम patna में Ishan Kishan के परिवार के साथ हैं। हमारे साथ उनके पिता, माता और भाभी सब लोग मौजूद हैं। और आ, कल जब से ये जानकारी आई है सामने कि ईशान अब T20 world cup में भी आ, हिस्सा लेने जा रहा है, परिवार में खुशी का माहौल है और तमाम लोग इन्हें शुभकामनाएं दे रहे हैं। हमारे साथ उनके पिता प्रणव जी हैं। जब जानकारी आई कल की अब उसे वर्ल्ड कप में मौका मिल रहा है, कैसा फर्स्ट रिएक्शन क्या था?
नहीं, काफ़ी खुशी हुई। हम लोग को तो उम्मीद नहीं थी कि मौका मिलेगा, सब चीज़ सेलेक्टर्स के ऊपर था। इनफैक्ट हमें तो ये भी नहीं मालूम था कि टीम का आज ही सिलेक्शन होना है। बस ये था कि हाँ टीम का सिलेक्शन होना है। तो जब मिली तो हम लोग काफ़ी खुश हुए और हम तो यहाँ थे भी नहीं, हम तो बाहर में थे, आउट ऑफ स्टेशन थे, बट आज मॉर्निंग में हम आए हैं।
ये उम्मीद की जा रही थी कि इस साल के आईपीएल में जो प्रदर्शन होगा उसके हिसाब से, चूंकि वर्ल्ड कप बाद में है तो वो निर्धारित करेगा, लेकिन इस बार का तो जो आईपीएल था वो भी बाधित रहा, कुछ ही मैच हो पाए। थोड़ा सा डर था क्या कि शायद मौका नहीं मिला क्योंकि बहुत अच्छा प्रदर्शन नहीं रहा जो इस जो चरण हुआ भारत में इस साल आईपीएल का?
नहीं, ऐसा कुछ नहीं था। उसका श्रीलंका में जो मैचेस हुए उसमें प्रदर्शन इसका अच्छा था, तो बहुत ज़्यादा डर भी नहीं था। लेकिन जब तक सिलेक्शन ना हो तब तक तो रहता ही है कि भाई क्या हो रहा है, होने वाला है।
नहीं, ईशान ने तो एक वीडियो भी ट्विटर पर डाला है और उसमें उन्होंने खुद कहा है कि वो हैरान हैं कि उनका सिलेक्शन हो गया और उन्होंने आप लोगों को भी थैंक यू बोला है। तो अब उम्मीद है कि जो आईपीएल में उनका प्रदर्शन रहा है बीते सालों में mumbai indians के लिए और जिस जिस तरीके का डेब्यू उन्होंने किया भारत के लिए, ओडीआई और टी ट्वेंटी दोनों में उन्होंने अपने पहले ही मैच में अर्धशतक लगाया, ये उम्मीद है कि अब वर्ल्ड कप में भी ऐसा ही कुछ प्रदर्शन करेंगे।
हम तो चाहेंगे कि वर्ल्ड कप में भी वैसा ही प्रदर्शन हो और भारत की जीत में पार्टिसिपेट करे किसी भी प्रकार से।
बात हुई क्या आपकी कल जब ये अनाउंस हुई उसके बाद बात नहीं हो पाई है?
नहीं, अभी मेरी अभी मेरी बात नहीं हुई है, बट थोड़ा फ्री हो जाएगा वो तो बात करेगा हमसे।
तो उससे पहले अगर आप हमारे जरिए कोई मैसेज देना चाहें ईशान को इस सिलेक्शन के बाद।
नहीं नहीं, भैया भाभी से बात उसकी होती रहती है।
अच्छा,
हम लोग थोड़ा सा <laughs> अभी हम लोग से बात नहीं किया है, हो सकता है आज रात में करे या कल करे, अभी बिजी होगा थोड़ा।
हम उनकी माँ से भी बात कर रहे हैं, सुचित्रा जी हैं। आपकी भी बात नहीं हुई कल अनाउंसमेंट के बाद?
नहीं, मैं, मेरी बात, मेरी बात हुई, ये नहीं थे यहाँ ना, तो इनसे उनकी बात नहीं हुई, लेकिन
ओके, क्या उनका रिएक्शन था ईशान का?
बहुत खुश था, बहुत ही ज़्यादा खुश था, इतना खुश था। बस थोड़ी देर बात हुई हम लोगों में, बस एक दूसरे को हम लोग आंखों ही आंखों में सेलिब्रेट किए और फिर आशीर्वाद दिया हमने कि बहुत अच्छा, ये आपके कर्म का फल है और भगवान की इतनी कृपा है, सारे लोगों का विशेष है। सब लोग की चाहना थी कि ईशान आए, जिस तरह से उनका परफॉर्मेंस रह रहा था और वो बहुत ही अच्छा कर रहे थे, तो सब लोगों की इच्छा थी और सेलेक्टर लोग को भी ईशान पसंद आए, तो उसका चयन हुआ, बहुत खुशी हुई।
चीफ सेलेक्टर जो हैं चेतन शर्मा, उन्होंने कहा है कि चूंकि ईशान लेफ्ट हैंड से बैटिंग करते हैं और वो ओपनिंग के साथ वो मिडिल ऑर्डर में भी बैटिंग कर लेते हैं, तो कई सारे ऑप्शंस Ishan Kishan की वजह से भारतीय टीम को मिल, आ, मिलता है। तो इस ये जानकर आपको क्या लगता है कि ईशान भी खुश होंगे और आप, आपको भी ये खुशी है कि वो कई मौके, कई ऑप्शंस टीम के लिए रहते हैं उसके?
बिल्कुल बिल्कुल, बहुत खुशी होती है क्योंकि वो हर फॉर्मेट के लिए इतनी मेहनत करता है और बहुत मेहनत करता है। और मैं तो यही चाहूँगी कि जहाँ भी उसको जिस चीज़ में मौका मिले, कीपिंग हो, ओपनिंग हो, मिडिल हो, ईशान हमेशा ही अच्छा करके अपनी टीम को जीत दिलाए।
मैं कहीं पढ़ रहा था कि आ, उनके बैट पर ओम साई नाथ लिखा रहता है, उन्होंने टैटू भी बनवाया हुआ है उसका। तो क्या बचपन से ही आ, साईं आ, बाबा के वो आ, आ, को फॉलो करते रहे हैं?
हाँ, भगवान के प्रति उसको बचपन से ही, बहुत छोटा था तभी से उसको बहुत आस्था थी। वो मतलब स्कूल मॉर्निंग में छः बजे सुबह जाना होता था, बस आती थी तो मॉर्निंग में वो लोग स्नान करते थे और नहाते ही नहाते हम बोलते थे कि स्टूडेंट के लिए ये नहीं है कि आप बैठकर पूजा कीजिए तो भगवान, बहुत छोटा था उसी समय से, तो मैं अपने दोनों बच्चों को बताती थी कि आपके लिए बस नहाते रहो, उसी समय भगवान का ध्यान कर लो, पूजा नाम ले लो। तो मेरे जो बगल के पड़ोसी होते थे वो हमें बोलते थे कि आपने इतनी अच्छी शिक्षा अपने बच्चों को दी कि इतना छोटे से वो इतने अच्छे गायत्री मंत्र का उच्चारण करता है। और गीता का चौपाई था, यदा यदा ही धर्मस्य ग्लानिर्भवति भारत अभ्युत्थानम अधर्मस्य तदात्मानं सृजाम्यहम्। तो वो ईशान बचपन से ही, और कर्मण्येवाधिकारस्ते का वो चौपाई उसको बचपन से ही याद था। तो वो मेरे पड़ोसी लोग बहुत करते थे कि अरे बहुत ही तो इतना छोटा है, बाथरूम में जब नहाने के समय बोलता है, सुनने में इतना अच्छा लगता है। तो बचपन से ही उसको आस्था भगवान के प्रति बहुत ज़्यादा।
तो इस श्लोक को क्या ईशान ने अपनी जिंदगी में भी उतारा, सिर्फ कर्म पर ध्यान दिया, फल की चिंता नहीं की?
बिल्कुल, बचपन से उसको सिर्फ इसी पर उसने विश्वास किया, क्योंकि हम, मैं हमेशा उसको बोलती थी, हम हमेशा उसको बोलते थे कि कुछ नहीं है, आप जब बहुत छोटा था, जब बच्चे चढ़ना शुरू करते हैं, खेलते हैं और कभी निराशा हाथ लगती है, कभी अच्छा करते हैं, कभी नहीं अच्छा हो पाता है, तो हम एक ही बात बोलते थे, कर्मण्येवाधिकारस्ते, जो आप बचपन में चौपाई याद है ना आपको कृष्ण भगवान का, तो आप उसको हमेशा याद रखिए और उसी हिसाब से आप काम कीजिए, जरूर आपको सफलता मिलेगी।
Ishan Kishan की भाभी भी हैं पल्लवी जी, आपकी बात जैसा कि बताया प्रणव जी ने होती रहती है, तो क्या बात हुई कल?
कल बात हुई सेलिब्रेशन की कि इतना बड़ी अपॉर्चुनिटी मिली है उनको, तो उसमें अच्छा करना है और बहुत ही उम्मीद तो थी, लेकिन एक जब तक टीम का सिलेक्शन नहीं आ जाता स्क्वाड का तब तक हम नहीं कुछ सेलिब्रेट कर सकते। लेकिन उसके बाद कल हमने बहुत सारी बात की, सेलिब्रेशन की बात हुई और बहुत ही अच्छा लगा बात कर।
नर्वस थे क्या ईशान पहले, इस अनाउंसमेंट से पहले क्या उनको ये चिंता थी कि होगा नहीं होगा, कुछ इस तरीके की बात?
ईशान नर्वस होते हैं, सब नर्वस होते हैं <laughs> लेकिन ईशान दिखाते नहीं हैं कि वो नर्वस हैं। वो सबको कहते हैं हाँ सब ठीक है, अच्छा है। से बात करते हुए आप नहीं समझ सकते कि ईशान नर्वस है, वो बस घर वालों को पता चल जाता है कि ईशान नर्वस है और बस इतना ही।
प्रणव जी, 2016 में आ, मैं मैंने भी वो पूरा वर्ल्ड कप देखा था। आ, वो अंडर 19 टीम के कैप्टन थे उस साल और जीत के करीब फाइनल में पहुंच के हार गए थे। तो वो वर्ल्ड कप की ट्रॉफी उठाने का जो सपना उनका उस समय अधूरा रहा था, लगता है कि इस बार पूरा होगा।
जी बिल्कुल बिल्कुल, हम लोग होप करेंगे कि इस बार पूरा होगा और ज़रूर पूरा होगा।
तो Ishan Kishan का परिवार, जिन्हें ये उम्मीद है कि 2016 में जो ईशान का सपना टूट गया था वर्ल्ड कप की ट्रॉफी उठाने का, वो इस बार 2021 में T20 world cup के दौरान उन्हें पूरा करने को मिलेगा। और आ, मात्र तीन टी ट्वेंटी इंटरनेशनल खेलने के बावजूद Ishan Kishan के आईपीएल का ग्राफ देखकर उन्हें भारतीय टीम में जगह मिली है और परिवार को उम्मीद है कि वो बेहतरीन प्रदर्शन करेंगे। उत्कर्ष कुमार सिंह, आज तक, patna.